चलिए आज एक कहानी सुनाते हैं आपको। Bihar से जुड़ी हुई कहानी है और कहानी सुनने में Bihar वासियों को बेहद दिलचस्पी होती है। एक लड़का था, Bihar के खेत खलिहानों में पढ़ पढ़ कर जो है बड़ा हुआ था। Bihar के खेत खलिहानों में भैंस चराया करता था, भैंस के सींग पर चढ़ के अटखेलियाँ क्या करता था, मल्हार गाया करता था। जिस तरह से धीरे धीरे समय ने करवटें ली, उसके साथ साथ वो लड़का बड़ा हो गया और अपने बड़े भाई का हाथ थाम करके Bihar की राजनीति और Bihar की राजधानी जो है राजनीतिक गढ़ पटना आ पहुंचा। और पटना आकर के उन्होंने हिंदुस्तान के जो इतिहास का जो एक किताब है उस पर ऐसी अपनी धमक छेड़ी जिसकी गूंज जो है बाहर बैठे, Bihar और इस देश से बाहर बैठे भी जहाँ भी राजनीति की चर्चा होती थी उनकी गूंज लगातार और उनकी जो धमक है वो लगातार सुनाई देती थी। हम बात कर रहे हैं लालू प्रसाद यादव की। एक लड़का गांव के खेत खलिहानों में पढ़ पढ़ कर बड़ा हुआ, पटना आकर के Bihar की राजनीति उन्होंने देखी। पटना यूनिवर्सिटी आ गए थे, छात्र नेता बने, यूनिवर्सिटी के अध्यक्ष बने और लगातार सहयोगी जो होते हैं, जब राजनीतिक उन्होंने कदम रखी थी उस दौरान सहयोगियों की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। उनके सहयोगी भी थे, सहयोगी भी बेहद खास थे जो अभी वर्तमान Bihar के राजनीति के धुरंधर माने जाते हैं। हम बात कर रहे हैं अश्विनी चौबे की, हम बात कर रहे हैं नीतीश कुमार की, हम बात कर रहे हैं सुशील मोदी की, इसके सहित जो है इस तरह के तमाम नेताओं की। और नीतीश कुमार वही नीतीश कुमार जो Bihar के मुख्यमंत्री हैं वर्तमान में, यही वो नीतीश कुमार थे जिन्होंने लालू प्रसाद यादव को नेता प्रतिपक्ष बनाने के लिए पटना से दिल्ली दौड़ दौड़ कर उन्होंने एक कर दिया था। इसकी कीमत एक बड़ी थी, इसके पीछे की एक बड़ी वजह थी। वजह यह थी कि जिस तरह से पिछड़ों की जो राजनीति है उसको राजनीति के मुख्यधारा से आकर के जोड़ा जाए, और इसकी वकालत नीतीश कुमार कर रहे थे। नीतीश कुमार भी इस बातों से भली माफी जो है वाफिक थे कि अगर इस यादवों को एक साथ कर लिया जाए Bihar की राजनीति में तो पिछड़ों की राजनीति का जो एक बड़ा जो समय है वो आ सकता है, पिछड़ों की राजनीति का जो है सूर्योदय हो सकता है। ये बात नीतीश कुमार जानते थे। कर्पूरी ठाकुर का ये काल था, सीएम बने कर्पूरी ठाकुर। इसके साथ ही Bihar की राजनीति ने एक नई स्फूर्ति का जो किरण है वो यहाँ से उदित हुआ था। राजनीति में आने के साथ साथ ही जो परिवार है, शादी हो गई, उसका परिवार भी आगे बढ़ने लगा। परिवार का जो संख्या है, जो बच्चों की संख्या थी वो लगातार बढ़ने लगी। लोग ये कहने लगे कि राजनीतिक कोई उत्तराधिकारी के इंतजार में इतना जो संख्या है, जो पॉपुलेशन है, जनसंख्या की बात करते हैं, वो उनके परिवार की बढ़ने लगी। लेकिन राजनीतिक दृष्टिकोण से देखें तो ये बातें अलग थी। राजनीतिक दृष्टिकोण से देखें तो ये कांग्रेस के नसबंदी कानून का विरोध था और इसी विरोध में उन्होंने जो अपना परिवार का जो संख्या है उसे कम से इकाई से दहाई तक में लाने का जो है सफ़र उन्होंने तय कर दिया। पूरे परिवार की संख्या की हम बात कर रहे हैं। लगातार जो पुत्री हुई मीसा भारती, मीसा भारती के बारे में ये जाने जाना लगा कि मीसा भारती मीसा कानून के विरोध करते हुए हुए ही वो जेल गई थी। इसके बाद ही उनका नाम मीसा पड़ गया था और ये माना जाने लगा था कि मीसा भारती जो है आगे जा कर के Bihar की राजनीति में एक नया भूचाल लेकर के आएगी। मीसा भारती लालू यादव की उत्तराधिकारी बताई जा रही थी। उसी दौरान तेज और तेजस्वी ये दोनों भाई थे। लगातार कोई क्रिकेटर बनना चाह रहा था, कोई अपनी शिक्षा जो है ग्रहण कर रहा था। लगातार अपना जो है उम्र की सीमा को धीरे धीरे एक एक सीढ़ी करके आगे बढ़ता जा रहा था। समय बीता, आपने देखा जिस तरह से लालू यादव के सहयोगी रहे, इसी तरह से लालू प्रसाद यादव की जो जो राजनीतिक सहयोगी रहे थे, धीरे धीरे आगे बढ़ते हुए तेजस्वी यादव के सहयोगी होने लगे। सारी करवटें लेते गई, समय जो है पल दर पल बदलता गया। इसके बाद लालू प्रसाद यादव सारी चीज़ों के बाद जेल चले गए, लेकिन उनकी राजनीति यहाँ खत्म नहीं हुई। पूरा 2015 में किस तरह से आपने देखा कि राजनीतिक एक बदलाव की जो बयार है वो चली थी Bihar में। 2015 के महासमर में बहुत सारी बातें जो है राजद के लिए स्पष्ट होने लगी थी। उस जो राजनीतिक फेरबदल हुआ था 2015 में, सत्ता का जो बड़ा फेरबदल हुआ था, उस दौरान राजद के लिए चार लोग मुख्य रूप से सामने आए थे, जिसमें से जातिगत आंकड़े को भी देखेंगे तो 2 राजपूत थे, एक ब्राह्मण था और एक यादव था। राजपूतों की बात करें तो सबसे पहला जो नाम आता है वो जगदानंद सिंह का आता है। जगदानंद सिंह राजद के लिए पूरे दमखम से लगातार लगे रहे, लालू प्रसाद यादव के सहयोगी रहे थे और लालू प्रसाद यादव के जेल जाने के उपरांत वो लगातार जो है पूरी तरीके से अपनी जिम्मेदारी समझते हुए राजद के लिए पल दर पल हमेशा जो है जागृत होकर के काम करने लगे। अनुशासित नेता है, अनुशासन के साथ साथ किसी भी पार्टी को चलाने के लिए, और जब पार्टी में सब ग्वालों की अक्सर पार्टी हो, अगर ये बात कही जाती है कि जो कास्ट बेसिस की बात की जाए तो उन्हें बांधने के लिए ज़रूरत होता है अनुशासन का। तो जगदा बाबू इस कड़ी को आगे बढ़ाते हुए अनुशासित करते रहे और अनुशासन से जो है पार्टी का उन्होंने पदभार जो है आगे ग्रहण करते हुए पूरे पार्टी को आगे बढ़ाया था। दूसरे नंबर पर आते हैं सुनील सिंह। एमएलसी तो बाद में बने, लेकिन अपने महाभारत आपको बिल्कुल याद होगा। महाभारत में किस तरह से कृष्ण जो है वो सारथी का उन्होंने अर्जुन को रथ पे बिठा करके पूरे महाभारत का जो है यात्रा कराया था। सारथी के रूप में कृष्ण बैठे थे, लेकिन हस्तिनापुर में यह लड़ाई हुई थी, लेकिन कृष्ण को हसनपुर में बिठा करके खुद तेजस्वी यादव जो है पूरे Bihar में सारथी की भूमिका में इस बार नजर आए।
दूसरी ओर बात करें, एमएलसी सुनील सिंह की हम बात कर रहे थे। जाति से बात करें तो राजपूत हैं, एमएलसी बाद में बने, लेकिन जब तेजस्वी यादव पूरे Bihar का क्षेत्र रक्षण कर रहे थे, राजद के लिए हर जगह जा कर के समर्थन मांग रहे थे, अब मोहब्बत मांग रहे थे जनता से, उस दौरान उनका जो अपना जो सीट था राघोपुर, उसमें सुनील सिंह लगातार लगे रहे और वहां जाकर के तेजस्वी यादव का एक जो बड़ा स्ट्रांग हैंड होता है उसका उन्होंने काम किया, जनता को समेटने में वो सक्षम रहे। हम बात कर रहे थे एमएलसी सुनील सिंह की। तीसरे नंबर पे इसी कड़ी को आगे बढ़ाते हुए जगदानंद सिंह की बात कर रहे थे हम। जगदानंद सिंह जो है एक वट वृक्ष की तरह जो है राजद के लिए आगे सामने आए। एक वट वृक्ष का एक खासियत होता है, उसमें तना जो होती है बहुत होती है, उसकी टहनियाँ बहुत होती है। तो जगदानंद सिंह वट वृक्ष रहे राजद के लिए, उनकी टहनियाँ जो है वो अब आकर के फल देने लगी है। वही फल का नाम है सुनील सिंह, संजय यादव, मनोज झा। मनोज झा के बारे में एक बड़ी बात है, 2015 में देखा आपने किस तरह से जो सत्ता का हस्तांतरण हुआ, उस दौरान मनोज झा की भूमिका से इनकार नहीं किया जा सकता। दिल्ली छोड़ करके इस चुनाव में भी मनोज झा जो है लगातार Bihar में लगातार क्षेत्र रक्षण करते रहे, राजद को मजबूत करने का उन्होंने काम किया। गोवलकर की किताब आपको याद होगी, उसी में से एक संदर्भ लिया गया था, आरक्षण की समीक्षा। मोहन भागवत ने उस संदर्भ की चर्चा की थी और वही संदर्भ को मनोज झा ने इतने कस के बांधा कि पूरा एनडीए जो है 2015 के चुनाव के दौरान खूंटे में बंधा हुआ नजर आया था। मनोज झा की भूमिका से इनकार नहीं किया जा सकता है। और इस चुनाव के दौरान 2020 का जो मुकाबला है, इस दौरान भी मनोज झा लगातार Bihar की राजनीति में सक्रिय रहे, दिल्ली छोड़ करके Bihar में अपना डेरा डंटा लगातार डाले हुए नजर आए थे। संजय यादव, ये कड़ी जो है वट वृक्ष की अगली टहनी जो है संजय यादव भी है। संजय यादव राजनीतिक सलाहकार रहे थे तेजस्वी यादव के। इसके बाद से संजय यादव की बात करें तो जिस तरह से जब सरकार बनी थी 2015 में, भले ही ये सरकार कुछ ही दिन चली, दो ही साल चल पाई, लेकिन जब सरकार बनी थी, राजद की सरकार बनी थी, महागठबंधन की जब ये सरकार बनी थी, तो संजय यादव जो है राजनीतिक सलाहकार थे पहले तेजस्वी यादव के, और इसके बाद से संजय यादव उनके पर्सनल असिस्टेंट पीए का उन्होंने कार्यभार संभाला था तेजस्वी यादव को, और लगातार जो है जो राजनीतिक अपनी सूझबूझ से किस तरह से तेजस्वी यादव को कैसी बातें कहनी है, कैसा बयान देना है, ये सारी बातें तय करते रहे। और एक और बड़ी बात है, उन्हीं का ये दिया हुआ है कि Bihar की राजनीति में अगर देखें, इस बार देखें, इस बार के चुनाव, बिहार विधानसभा चुनाव को देखें, तो सभी दल जो है वो मजबूर हो गए। एक अकेला इधर तेजस्वी यादव लड़ रहे थे, दूसरी ओर बात करें, दूसरे खेमे की बात करें तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से आकर के नीतीश कुमार लगातार सभाएं कर रहे थे और उन्होंने तेजस्वी यादव ने अपने बल बुद्धि विवेक से इस कदर मजबूर कर दिया कि उन्हें अपने शब्दों की मर्यादा जो है वो भी लांघनी पड़ गई।
लेकिन राजद में जगदा बाबू बटवृक्ष की तरह थे। अनुशासन उनकी पूंजी है और इस तरह उन्होंने अनुशासित करके पूरे राजद को इस बार रखा कि इस बार चुनावी सभा के दौरान राजद सबसे शब्दों के मामले में, शाब्दिक मामले में सबसे अनुशासित होकर के उभरी। ये चार लोग की जो ये चकोर की जो टीम है वो लगातार राजद को, जो संस्कृति पुरानी है, संस्कार पुराना है, लेकिन नए कलेवर में लाने की बात कर रहे हैं। इस बार हम यहाँ हैं, आपको लग रहा होगा इससे पहले भी हम यहाँ लगातार आते रहे हैं, कभी पीसी के माध्यम से, कभी इंटरव्यू के माध्यम से, लेकिन इस बार का जो एग्जिट पोल है वो यहाँ दोबारा आने के लिए हमें मजबूर कर दिया है। जिस तरह से एक बड़ा राजनीतिक बदलाव का ये समय होने जा रहा है, अगर एग्जिट पोल सत्य होती है तो कहीं ना कहीं ये चार लोग जो हैं, जिसमें से 2 राजपूत, 1 ब्राह्मण और 1 यादव, यही चार लोग मिलकर के तेजस्वी यादव को जो है किंग बनाएंगे। एक बड़ा फैक्टर है Bihar की राजनीति के लिए। तो कहीं ना कहीं अब क्या होगा आगे ये तो आने वाला समय बताएगा, लेकिन राजद एक नए कलेवर में नजर आ रही है, नए अनुशासित ढंग से नजर आ रही है। जो पुरानी जंगल राज वाली जो छवि थी उसको तोड़ते हुए नजर आ रही है। एक बड़ी बात आपने देखा होगा कि जब जंगल राज की बात आती है, जब कुशासन के समय की बात आती है, तो तेजस्वी यादव कितने सरलता से सामने जाकर के माफी मांग लेते हैं और कहते हैं कि ये दूसरा समय था, वो युवा की सरकार आ रही है, नई सोच के साथ आ रही है। इस नई सोच को सींचने में कहीं ना कहीं जड़ तो लालू प्रसाद यादव का है, संस्कार लालू प्रसाद यादव का दिया हुआ है, लेकिन इस अनुशासित ढंग से चलाने के लिए जगदा बाबू एक अच्छे हथियार रहे हैं। जगदा बाबू एक अच्छे जो बात करें संस्कारित करके इस पूरे पार्टी को सहेज कर चलाने के लिए, संरक्षित करने के लिए का पूरा श्रेय जगदा बाबू को जाता है, संजय यादव जी को जाता है, मनोज झा जी को जाता है और सुनील सिंह जी को जाता है। ये चार ऐसे हस्ती हैं जो इस बार तेजस्वी यादव को किंग बनाने के लिए लगातार क्षेत्र रक्षण कर रहे थे। Bihar की राजनीति है, हमेशा बदलाव होती रहती है और ये यहीं की राजनीति है जिसे सीखने के लिए विदेशों से लोग आते हैं, यहाँ रहते हैं, कैंप डालते हैं, डेरा डंडा डालते हैं और सोचते हैं कि यहाँ की चाय की टपरियों पे बैठ करके ही सही, लेकिन कुछ राजनीतिक स्वाद जो है उनके जहन में आकर के चला जाए। मिलेंगे आपसे अगले स्टोरी में। खबरों का सिलसिला लगातार Bharat Live पे जारी रहता है। बिना मिलावट की खबर के लिए आप लगातार देखते रहिए Bharat Live. तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। नमस्कार।
अपना कदम सक्सेस की ओर शिखर करियर इंस्टीट्यूट के साथ। शिखर करियर इंस्टीट्यूट पूर्वी भारत में एकमात्र कोचिंग संस्थान जो एक्सक्लूसिवली है मेडिकल एंट्रेंस एग्जाम के लिए।